हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं mithai की रेसिपी। इसे बनाने के लिए यहाँ पे आपको लेना होगा एक चुकंदर, एक से ज़्यादा नहीं लेना है, एक ही बहुत है, इतने से ही काम चल जाएगा। और यहाँ पे हमने लिया है तेखुर। इसको बनाने के लिए ना आपको तेखुर ही चाहिए। तेखुर यहाँ पे हमारा डेढ़ सौ ग्राम है, मतलब आपको जितना बनाना हो उसके हिसाब से ले। और यहाँ पे हमने पाँच छः गुड़ ले लिया है, आप इसके स्थान पे चीनी का यूज कर सकते हैं। इसको हमको हेल्दी थोड़ा से बनाना है, इसलिए हम गुड़ का यूज कर रहे हैं। आप चीनी भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो चुकंदर है, इसके ऊपर का जो छिलका होता है इसे हटाकर इसको ना छोटे छोटे टुकड़ों में काट के आपको ग्राइंडर जार में पीस लेना है। इसका जूस लेना है, इसका जूस बना लेना है दोस्तों। तो फटाफट से ना इसको छील कर हम इसका जूस बना के रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने इसे मिक्सचर में पीस के छान लिया है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इंडक्शन गर्म है, इसमें घी या तेल को डालें। वैसे तो mithai घी में ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पे हमारा जो घी है लाल हो चुका था, तो यहाँ पे हमने अपने तेखुर को ऐड कर दिया है। तेखुर को चार से पाँच मिनट तक बढ़िया से लो फ्लेम पे इसे भुनना है। अच्छे तरीके से भून जाए तो इसे ना एक बर्तन में निकाल लेना है। अपने पानी को डायरेक्टली इसमें नहीं डालेंगे पहले, वरना इसमें ना गुठलियाँ पड़ जाती हैं। तो यहाँ पे हमने इसे निकाल लिया अपने बर्तन में। यहाँ पे थोड़ा से पानी को डाल के धुल के कढ़ाई को इसी में डाल लेते हैं। अब अपने इस मतलब तेखुर में ना हम पानी को डाल के हाथ के द्वारा मिक्स कर लें या फिर किसी पलटे चम्मच की सहायता से बढ़िया से इसको घोल लें। तो हमारा घोल रेडी हो चुका है। फिर से वापस से घोल को ना कढ़ाई में ऐड कर देना है। अब डाल देना है इसमें जो हमने ये जूस तैयार किया था चुकंदर का इसको, और फिर ना जो गुड़ था उसको भी इसी में डाल दें। तो हम अपने गुड़ को डाल देते हैं। गुड़ को डालने के बाद ना इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। चलाते चलाते आप देखेंगे कि यह थक्के की तरह जमना शुरू हो जाता है, हलवे के फॉर्म में बन के तैयार हो जाएगा। हम आपको सारा वीडियो में दिखाने की कोशिश की है। देखिए हलवा बन के तैयार हो चुका है, मतलब हलवे के जैसा ही बनेगा। फिर आपको ना एक बर्तन लेना है, बर्तन में तेल को लगा के उसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल दें अगर डालना चाहते हैं। फिर इसके बाद ना हलवे को उसी में निकालना होता है। तो यहाँ पे हलवा बन के रेडी है। अब इसे और ज़्यादा नहीं पकाएंगे, इंडक्शन पर से उतार के अपने बर्तन में निकाल देते हैं। दोस्त दोस्तों यहाँ पे हम आपको वीडियो में दिखा नहीं पाए हैं, शूट करने में ना मिसिंग हो गया था, भूल गए थे। तो मतलब जैसा हमने बताया है टोटली वैसे ही करेंगे आप लोग। तो यहाँ पे हमें रखे हुए ना उसको एक घंटा हो गया था, तो हम इसे अपने एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पे प्लेट लिए हैं, देखिए मतलब ये ठंडा हो जाता है एक घंटे तक। इसको निकाल के किसी बर, दूसरे बर्तन में आपको भी रख देना है। तो ठंडा हो जाए तो इसकी कटिंग कर लेना है दोस्तों। हमने ड्राई फ्रूट्स थोड़े से डाल दिए थे ताकि दिखने में अच्छा लगे। तो इसको आपको ना ऐसे पीसेस में छोटे छोटे काट लेना है। आप जैसा शेप देना चाहते हैं वैसा दे सकते हैं। हम यहाँ पे ना मतलब ट्रायंगल शेप दिए हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में यह मिठाई। आप लोग ना अपने घर पे इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों मिलेंगे इस तरह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।